हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ उड़की रेवडी बनाने की रस्पी शेयर कर रही हूं जिसके लिए इंग्रेडियन्स चाहिए तिल 125 ग्राम गुर्ड 100 ग्राम देशी घी एक चमच गैस पर एक पैन रखा है जिसमें हम तिल के जो बीज हैं इन्हें रोस्ट करेंगे और इसे हमें लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है इसे जलाना नहीं है सिर्फ भूनना है जैसे यह पॉप अप होना शुरू होंगे दो से तीन मिनिट में यह देखे यह पॉप अप होना शुरू हो चुके हैं इनका कलर हलका ब्राउन हो चुका है जैसे ही यह रोस्ट हो जाएंगे इसे मैं साइद में प्लेट में निकाल रही हूं और फिर से पैन रख रही हूं गुरूसी पैन में मैंने यह जो गोड़ है इसे मेल्ट होने के लिए डाल दिया है इस गुड़ को भी हमें लो फ्लेम पर ही मेल्ट करना है यह देखिए अच्छे से मैल्ट हो चुका है अब हमें इसमें एक चमच देशी गी अड़ करना है और अच्छे से हीलाना है और इसके बाद हमें चेक करना है कि हमारा यह जो मिश्टन है यह क्रंची हुआ है कि नहीं है क्योंकि यह हमें इस तरह से कड़क ही चाहिए यह मेरा जो गुर का मिश्टन है यह रेडी हो चुका है अगर यह नरम होगा तो इसे हमें 2-3 मिनिट के लिए और पकाना है अब इसमें एक पिंच बेकिंग सोडा अड़ करें देखे जैसे मैंने बेकिंग सोडा अड़ किया है तो यह फूलना चालो हो चुका है इसे लगातार इसी तरह चलाते रहेंगे इसके बाद इसमें मैं आदे से जादा जो मैंने भूने थे बीच वो इसमें डाल दूँगी तिल के और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी इस समय में मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसी तरह इसे चलाते रहेंगे अच्छे से मिश्रन को मिक्स करेंगे मैंने पहले से ही प्लास्टिक कीशीट को ग्रीज करके देसीगीसे रखा है इसमें इस मिश्रिन को हम निकाल लेंगे और क्योंकि ये मिश्रन गरम है इसे हम डारेक्ट हाथ से टच नहीं करेंगे और इसे नरम करने के लिए हम ये प्लास्टिक की शीट की सहायता से ही अच्छे से गून देंगे जिससे ये मिश्रन एक तो ठंडा हो जाएगा और ये नरम भी हो जाएगा इसमें से कुछ और मैं तिल जो है इसमें एड़ कर रही हूँ और फिर इसे तो तिन मिनिट तक इसी तरह हमें गूंदना है पर इस बात का ध्यान रखना है कि ये मिश्रन ठंडा नहीं होना चाहिए नहीं तो इससे बॉल रडी नहीं कर पाएंगे हम अब मैंने हाथ में घी लगा लिया है और तुरंत मैं छोटे छोटे बॉल बना कर उसे थम से प्रेस करके और थोड़े से उपर तिल के जो बीज है इने टच करूंगी और साइड में रखती जाऊंगी और यह देखिए हमारे क्रंची रेडी रेडी है यह देखिए मैं आपको एक जो है इसमें से यह खाके यह देखिए इस तरह से यह आवाज आ रही है कि कितनी कड़क और अच्छी बनी है अगर आप फर्स टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइ कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वले वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिलें मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए आपका फीडबैक कॉमेंट बॉक्स में दीजिए और हो सके तो शेयर कीजिए